अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? तो उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी हैं बिल्कुल ठीक। तो जी अल्लाह ताला का शुक्र है, सर्दी बहुत ज़ोर से पड़ रही है और आज है क्रिसमस। तो जितने भी लोग क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं उनको मेरी और मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली को, मेरी पूरी फैमिली की तरफ से Merry Christmas. ऊपर वाला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आपका मतलब आपकी लाइफ में कोई गम ना आए और आपकी हर जायज़ तमन्ना पूरी हो और आपका क्रिसमस बहुत अच्छा से बीते। तो आज हमारे घर आए थे सेंटा। सेंटा आए थे तो बच्चों का सामान लेकर आए थे। आसिफ जी ने सुबह का अलार्म लगा दिया था, हम लोग सब सो रहे थे तो उन्होंने अलार्म लगाया था और फिर वो अपने बच्चों के लिए सामान लेकर आए थे। और फिर सॉरी मैंने नाश्ता किया है ना अभी। हम्म। फिर जब हम सो रहे थे तो हम सबके पिलो के नीचे सेंटा ने कुछ कुछ सामान रखा था जो कि हमसे बिल्कुल अलग था, हमें नहीं पता था। तो बच्चों के लिए तो लेकर आए थे वो खाने पीने का सामान, बट सेंटा मेरे लिए भी लेकर आया था। तो मेरे लिए सेंटा ने क्या लिया आया था मैं दिखाती हूँ आपको। टैन टैन, ये है glamour life glamour, life glamour से, तो जिसका श्रद्धा कपूर ऐड नहीं देती है वो ये ग्लैमर की, तो उन्होंने मेरे लिए मंगवाई है ये ग्लैमर की दो लिपस्टिक्स। तो मेरे सांता ने मेरे लिए ये मंगवाई थी दो लिपस्टिक्स और <clears throat> मुझे बड़ी खुशी हुई। और इनके शेड में दिखा देती हूँ, ये वाला जो शेड मैंने लगा रखा है ये इस ग्लैम अप का ही लगा रखा है। मैंने आई थी तो मैंने सोचा चलो उद्घाटन कर ही देते हैं, आज ही आई है तो आज इसका उद्घाटन कर देते हैं। और एक शेड ये है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। एक ये वाला शेड है, ये सॉर्ट ऑफ कुछ मरून है, मैंने अभी तक ये नहीं लगाया है बट बहुत अच्छा है, मैं आपको अप्लाई करके दिखा देती हूँ। वाओ, इसका <laughs> इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लाइट है। और इस तरीके से मुझे ना ऐसे दिखाना नहीं आता, ये मैंने गलत अप्लाई कर दिया शायद। हाँ मुझे इस हाथ पे अप्लाई करना चाहिए था ना, चलो कोई नहीं। आप इस पे देख सकते हो इसका कलर बहुत अच्छा है, ऐसे करके देखो, चलो ठीक है। जब मैं लगाऊंगी तो मैं आपको तब दिखा दूंगी। और एक का तो मैंने ये लगा ही रखा है, ये ये वाली है, ये वाली है, ठीक है। इंस्टा बॉडी थ्री एम एल की है ये, और बहुत ही ना स्मूथ है और बहुत लाइट है। मतलब मेकअप करने के बाद, मतलब लिपस्टिक लगाने के बाद आपको कुछ कुछ ऐसा होता है ना कि होठों पे लगता है कि हाँ भाई काफ़ी हैवी सी हो रही है। एक ये वाला है जो मैंने इसमें लगा रखा है, ये पिंकिश है और बहुत लाइट है ये भी, इस तरीके से है। और ये मैंने लगा ही रखा है, सेम टू सेम है, तो इसको वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऊपर वाला जब भी देता ना, देता छप्पर फाड़ के, कहाँ तो मेरे पास सब कुछ ख़त्म हो रखा था, नहीं था। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अब जब से बुलबुल ने दिया है ना, तब से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आया जा रहा है। और एक मेरे सेंटा ने मंगवाया है मेरे लिए, टैन टैन, दिखाती हूँ दिखाती हूँ दिखाती हूँ।
फिट मी का फाउंडेशन, वो भी एक नहीं, टन टन, दो दो। ये भी मेरे सांता ने मेरे मंगाई। मैं किसी भी कंपनी का ऐड नहीं कर रही हूँ, ये सब हमने खुद ही परचेज़ करा, मतलब आसिफ जी ने परचेज़ करा है मेरे लिए। तो ये वन, वन वन फाइव है, ये कैसे दिखेगा आपको, 115 वाला ये है। ये शेड भी बहुत अच्छा है और एक ये है 120 का। तो और ये ना पंपिंग बॉटल में आता है, ऐसे वाली पंप वाली बॉटल में, तो बड़ा मज़ा आता है ऐसे लगाने में। तो ये भी उन्होंने मंगवाया था मेरे लिए, ठीक है। तो ये हमारे सांता हमारे लिए लेकर आए हर चीज़, दो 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 दो। तो मेकअप तो माशाल्लाह से आप देख सकते हो पूरा ना मेरा ये चीज़ जो है ये भर चुकी है मेकअप से, वैनिटी बॉक्स जो है वो भर चुका है। ये तो फिर भी शुगर की थी। और आज हम बनाने जा रहे हैं हलीम। तो मैंने सोचा कि चलो जी आज कुछ अच्छा बनाते हैं, तो हलीम से अच्छा क्या हो सकता है। और बुलबुल अन्नू को बहुत पसंद है हलीम, तो उसने कहा था बजी मेरे जाने से पहले प्लीज़ आप हलीम ज़रूर बनाना। तो कल अन्नू जा रही हैं और आज मैं बनाने जा रही हूँ हलीम। और चलो फिर जब हलीम बनाएंगे तो वो आप लोगों को दिखाएंगे कैसे बन रहा है कैसे नहीं बन रहा, ठीक है। अभी बहुत देर हो जाएगी, मुझे आज वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना है। और हम कल भी मार्केट गए थे और मार्केट से जो भी सामान खरीद के गए मैं आज उसको ज़रूर शूट करने की कोशिश करूँगी अपने काम से फ्री होकर। और ठीक है जी, चलो जी मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद।
अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? तो उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हम भी हैं बिल्कुल ठीक। तो जी आप लोगों की बेहद रिक्वेस्ट वाली वीडियो मैं लेकर आ गई हूँ। आप लोगों ने कहा था आप भी आप रेसिपी दीजिएगा बिरयानी की जो आपने बनाई थी, तो जी मैं बिरयानी की रेसिपी लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर मैंने खड़े गरम मसालों से भंगार लगा दिया था। उसके बाद मैंने ये चार से पाँच दरम-, दरमियाने से प्याज काट के इनको मैंने डाल दिया है और तेज़पात का पत्ता डलेगा इसके अंदर। तो पहले मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से ब्राउन कर लूँगी, उसके बाद आगे के प्रोसेस स्टार्ट हो जाएंगे। और रही बात कि मैंने ब्रेक ले लिया था, तो मैं ब्रेक अपनी मर्ज़ी से नहीं ले रही हूँ। मेरा फ़ोन इतना ज़्यादा ख़राब हो रहा है ना, उसकी वजह से मतलब मेरा वीडियोज़ का काम आगे बढ़ ही नहीं पा रहा था, बहुत हैंग कर रहा है मेरा फ़ोन, तो इस वजह से मैं लेट हो जा रही हूँ। तो यहाँ पर अभी मेरे प्याज जो हैं वो इस तरीके से हो रहे थे थे और बड़ा वाला चूल्हा था तो इस पर ईज़िली और जल्दी से बन जाते हैं। तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था ना, तो इस वजह से मैंने गैस बंद कर दिया था। अभी मैं दोबारा से गैस ऑन कर दूँगी और ये फटाफट से जब प्याज अपना कलर चेंज कर लेगी तब मैं इसके अंदर आगे का प्रोसेस करूँगी। तो फ़िलहाल मैं अभी इसको वेट कर रही थी, <laughs> आग जाने का मुझे लगा जल गई है, जल गई है। तो जी यही मेरी बात थी, इस वजह से मैं लेट हो रही थी। और आप लोगों का क्रिसमस कैसे रहा ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमारा तो अच्छा सेलिब्रेट हुआ, थोड़ा बहुत आगे मैं आपको दिखाऊँगी वो भी, और बड़ा मज़ा सा आया। अभी गैस नहीं जल रही। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब इसके अंदर मैं लहसुन और अदरक का पेस्ट डालूँगी। तो यहाँ पर मैंने पीस रखा था, ये है लहसुन का पेस्ट जो इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ, एक कटोरी के करीब है। और मैंने यहाँ पर जो है चिकन लिया था, तो मैंने चिकन को जो है ना बॉईल नहीं करा, मैंने यखनी नहीं बनाई है उसकी, उसके बदले का मैंने चिकन जो है ना मसाले वाला मैं इस तरीके से बना रही हूँ। तो यहाँ पर अभी जैसे ही प्याज आफू लहसुन हो जाएगा तो उसके अंदर मैं ये चिकन के पीस ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मेरा ढाई तीन किलो करीब चिकन है, उसको मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी और फिर अच्छे तरीके से भुनाई करूँगी मैं, क्योंकि इस बिरयानी में जो है ना चिकन की भुनाई अच्छे से होनी चाहिए और बहुत अच्छे तरीके से आपको वॉश कर लेना चाहिए अपना चिकन, क्योंकि जब तक आपका जो गोश्त है वो अच्छे से धुला हुआ नहीं होगा तो वो अच्छा नहीं लगता है और उसमें अच्छी सी स्मेल भी नहीं आती। तो मैं चिकन को बहुत अच्छे तरीके से वॉश करती हूँ, मतलब बिल्कुल वाइट कर लेती हूँ वॉश कर करके। तो यहाँ पर ये है कि चिकन के अंदर लहसुन का पेस्ट मैंने ऐड कर दिया है, अदरक का पेस्ट जो है वो मैं अब ऐड कर दूँगी। तेल के अंदर लहसुन चला जाता है ना तो लहसुन की जो स्मेल होती है वो भी इतनी ज़्यादा नहीं आती है। तो ये कुछ ट्रिक्स होते हैं जो अगर आप आगे पीछे भी थोड़ा बहुत मसाला कर दो ना तो आपका जो खाना है वो उसमें थोड़ी सी कमी आ जाती है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी भर के लहसुन का लिया था, तो एक कटोरी भर के ही मैंने अदरक का पेस्ट लिया है और इसको मैं चिकन की भुनाई करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। तो अदरक भी बहुत अच्छे तरीके से मैं इसके अंदर भून लूँगी। और मैंने ना पानी तैयार करके रखा था, बॉईल कर था। पानी के अंदर मैंने सौंफ और धनिया, साबुत धनिया और साबुत सौंफ जो है वो मैंने बॉईल करके रखा। अच्छा जी, तो चिकन जो है अच्छी तरीके से लहसुन और अदरक के साथ भून चुका है। अब इसके अंदर मैं कटे हुए टमाटर ऐड कर दूंगी और फिर उनको भी गलने तक पकाऊंगी। और इसके अंदर मैं नमक और अचार की मिर्चें ऐड करूंगी और ग्रीन चिलीज़ भी ऐड करूंगी, बट आपको इसमें नज़र नहीं आएंगी, लेकिन मैं बता रही हूँ, तो आप प्लीज़ मेरी वॉइस को अच्छे से सुनिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। स्किप कर करके अगर आप देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि काफ़ी सारी क्लिपिंग्स इसमें मिस है, बट uh, कोई नहीं, मैंने फिर भी कोशिश करी है उसको मैनेज करने की। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो दही का पैकेट भी ले लिया है और वो मैंने टमाटर के बाद मैंने दही का पैकेट ऐड करा था। और इसके अंदर अचार की मिर्चें भी मैंने डाली थी, थोड़ी सी ही डाली थी, ज़्यादा नहीं डाली थी, ग्रीन चिली डाली थी और कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर डाला था, क्योंकि थोड़ी सी स्पाइसी सी बिरयानी सभी को बहुत पसंद है, मतलब तो इस वजह से।
और यहाँ पे मैंने पता नहीं वो कहाँ है, आगे दिखेगा नहीं, अगर दिखेगा तो मैं ज़रूर डालूँगी कि यहाँ पे मैं बिरयानी मसाला लेकर आई थी जो थर्टी रुपीज़ का एक पैकेट था तो वो भी मैंने ऐड कर दिया था। और ये लेमन जूस है मेरे पास मतलब एक लेमन है तो वो भी इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया था। चावलों में नींबू का रस डालने से चावल जो है काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट बनता है आपका तो इसलिए मैंने ये नींबू का रस इसमें ऐड करा था। और ये सब चिकन के अंदर इसलिए ऐड हो रहा है ताकि चिकन जो है ना अंदर से फीका ना निकले, काफ़ी जूसी हो। और मेरा ऑलमोस्ट भुनते भुनते चिकन जो है वो गल चुका था इसलिए। तो चिकन की बिरयानी आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। पहले मैं यखनी करके बनाती थी, इस बार मैंने यखनी जो है चिकन के साथ नहीं करी है। लेकिन हाँ मैंने जो आपको बताया था सौंफ का और साबुत धनिए का मैंने पानी बॉईल करा था उसमें वही सारा सामान डाला था जो चिकन के साथ डालती ये वही पानी है तो वो पानी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है और सिंपल पानी भी ऐड होगा, बट अभी फ़िलहाल मैंने इसके अंदर सौंफ और धनिए वाला पानी ऐड करा ये ऑप्शनल है, अगर आपका मन है तो ऐड करो, नहीं है तो अगर आप बिरयानी मसाला भी ऐड कर लोगे ना तो उससे भी बहुत अच्छी खुशबू आती है। मैंने फ़र्स्ट टाइम बिरयानी मसाला ऐड करके ये बिरयानी बनाई है अदरवाइज़ तो अभी तक मैं घर के मसाले अपने यूज़ करके ही बिरयानी बनाती थी। तो ये एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा था। और चावल जो थे तीन के जी थे मेरे तो मैंने उनको अच्छे से साफ़ करके धो के भिगो दिया था। दो घंटे तक मैंने अपना चावल भिगो के रखा था। उसके बाद अब मैं इसके अंदर चावल ऐड कर दूँगी। और इस स्टेज पे आप अपने नमक और मिर्च चख सकते हो कि अगर आपके चावलों में पानी थोड़ा नमक की क्वांटिटी कम है तो आप बढ़ा भी सकते हैं। तो चावल मेरा जो था वो गैलेक्सी था। तो ये बासमती नहीं होता, ये कौन सा वाला चावल बोलते हैं इसको? सेला? अच्छा जी तो इसको सेला राइस <laughs> बोलते हैं। गैलेक्सी का होता है तो मुझे ये पता है कि इनके डबल चाबी और गैलेक्सी चावल होता है तो मैंने इस बार गैलेक्सी यूज़ किया है। और पानी के अंदर मैं नमक चख रही थी तो थोड़ा कम लगा तो मैंने इसके अंदर और ऐड कर दिया है। बस अब मैं इसको तेज़ आंच पे ढक के पकने के लिए रख दूँगी और फिर बाद में दम दम देने के लिए रखूँगी। तो दम के लिए मैं गैस बिल्कुल स्लो कर देती हूँ, नीचे एक तवा होता है भारी सा तो वो हम रख देते तो उससे भी बहुत अच्छे तरीके से दम आ जाता है बिरयानी के अंदर। तो यहाँ पर मेरी बिरयानी जो है ऑलमोस्ट डन थी। तो ये देखिए, जब इस स्टेज पे हम दम लगा देते हैं मतलब नीचे से बिल्कुल गैस को मंदा करके, और कलर भी मैं इसी टाइम पे डाल दूँगी इसके अंदर। अच्छा जी तो यहाँ पर फाइनली हमारी बिरयानी बनके तैयार हो गई है और अब बच्चे खाने के लिए बैठ गए हैं। तो मैं उसका फाइनल लुक आपको दिखा देती हूँ। ये देख लीजिए, मैंने कलर जो डाला था वो डाला था दूध और गुलाब सॉरी केवड़ा वाटर और थोड़ा सा चीनी के दाने डाल देते हैं तो उससे कलर, दूध के साथ कलर मिक्स करने से ना उसका कलर बहुत अच्छा से निकल कर आता है। और गुलाब जल से खुशबू बहुत अच्छी आती है और चीनी के दाने ऐड करने से कड़वाहट नहीं होती है। तो बस ये जब आप दम लगाते हैं बिरयानी में तभी आप अपना जो कलर है वो इसके अंदर डाल दीजिए। तो ये देख सकते हैं आप कि कलर कितना प्यारा निकल कर आया और साइड से काटने का तरीका होता है। तो इस तरीके से साइड से काट काट के बिरयानी सबको खिला सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। तो डिलीशियस सी बिरयानी बन के तैयार है। आप लोग एक बार ज़रूर बनाइएगा और कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो। और नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।